हलो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग उमीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और आज की इस वीडियो में बहुत जादा इंपोर्टन्ट नॉलिज देने वाला हूँ कि अगर आपका चैनल डीजे का है अगर आपका मिक्सिन से रिलेटेड चैनल है तो क्या मोनिटाईज हो होगा तो क्यों नहीं होगा पूरी डीटेल इस वीडियो में देने वाला हूँ अगर आप चैनल पर पहली बार आएं सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखना वीडियो लाश्ट तक देखने के लिए मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि यूटूब क्योंकि अगर आप अच्छे तरीके से काम करेंगे कैसे अपने सॉंग कोई लिया बॉली बुट का टी स्रीज का अब आपको एक काम करना होगा वो जो टी स्रीज से सॉंग लिया है टी स्रीज कंपनी के मालिक या कंपनी के किसी इंपलोई से एक लेटर लिखवा लो कि भहि revenue जो share होगा वो revenue हम आपको दे देंगे तो वो मान जाएगा राजी भी हो सकता है तो उसमें यह होगा कि जैसे 100 रुपए मिले YouTube की तरब से तो 50 आप ने रख लिया 50 उस ने रख लिया काम दोनों का चल रहा है तो यह एक तरीका था जिस तरीके से आपका channel monetize हो जाएगा लेकिन यहाँ पर मैं आपको और चीज़े बता दूँ जब आप DJ mixing कर रहे हो किसी भी song की तो DJ को mixing करते टाइम ऐसा बनाना जो आपके जो audience है देखने वाली उसको अच्छी लगनी चाहिए आपकी वीडियो यह नहीं की बकवास लगे अगर अच्छी नहीं लगेगी तो फिर monetize नहीं होगा क्योंकि YouTube बहुत चालाक हो चुगा है वो comment भी देखता है आपकी वीडियो को भी देखता है interesting क्या बनाया यह भी देखता है और जब DJ mixing बनाओ तो थोड़ा उसमें visual भी डालो visual मतलब यह नहीं कि सिर्फ DJ का visual डाल दिया उसमें डालो कोई वीडियो का relate करके डाल दो कहीं से निकाल के pixabite website वहां से उठाके डाल दो वीडियो गए रहा डाल दोगे यह साईच यह डाल दोगे ना कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी कोई पंगा ही नहीं होगा और चैनल तुमारा दो से तीन दिन के अंदर monetize भी हो जाएगा मैंने बहुत सारे चैनल की या फिर इंस्टाग्राम की वीडियो बिल्कुल मत यूच करना ठीक है रील सोर यह सब वीडियो जो उठा उठा के सिर्फ चेपा चेपी कर रहे हो इस टाइप का बिल्कुल मत करना monetize नहीं होगा तो उमीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मिलता हो नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई बाई अपना ख्याल रखिए सुवरात्री